जय हिंद दोस्तों। दोस्तों आप सभी का एक बार फिर स्वागत है आपके अपने सैनिक वेलफेयर यूट्यूब चैनल में। दोस्तों जैसा कि आप सभी जानते हो, मार्च 2020 से जो कोविड के कारण मुसीबतें आई, एक के बाद एक रेस्ट्रिक्शन लगे, उन सबसे ज़्यादा प्रभावित हुए हमारे जवान। क्यों? 18 महीने का तो उनका दोस्तों महंगाई भत्ता गया, जो एक दिन की सैलरी का कंट्रीब्यूशन था सभी का, वो उन्होंने कंट्रीब्यूशन भी दिया। दोस्तों इतना ही नहीं, जो जवान प्रीमेचर जाना चाहते थे, जिनके प्रीमेचर सैंक्शन भी हो चुके थे, वो रुक गए। ऊपर से जवान जब पेंशन जाता है तो अपनी सर्विस के लास्ट मंथ में तीन हफ्ते के लिए अपने डिपो बटालियन में जाता है, ताकि वहाँ पर उसका जो कोई आउटस्टैंडिंग बचा हुआ है, अकाउंट्स का सेटलमेंट, डॉक्यूमेंटेशन सारा वहीं पर होता है। तो उस समय जितने भी पेंडिंग उसके फाइनेंशियल मुद्दे बचे रहते हैं वो उस समय सॉल्व होते हैं। वो भी नहीं हुए क्योंकि उनके रेस्ट्रिक्शंस लग गए, उनके, उनको डिपो में जाना मना हो गया। इस तरीके से और जो हमारा यूथ, युवा भर्ती होना चाहता था वो नहीं हुए। कुछ लड़के आज अपना मेडिकल फिजिकल करके तैयार बैठे हुए हैं, वो एग्ज़ाम नहीं दे पा रहे, उनके जॉब की अनसर्टेनिटी बनी हुई है। और प्रीमेचर जाने वालों के लिए अभी तक कोई एडवाइजरी नहीं आई है, कोई इंस्ट्रक्शंस नहीं आए हैं, तो उनके लिए भी एक दुविधा की स्थिति बनी हुई है। लेकिन अब जो ये एडवाइजरी आई है, जो इंस्ट्रक्शंस आए हैं, तो उनके अनुसार अब आप देखेंगे कि ये लेटर आपके सामने है सेना मुख्यालय का, ये इंस्ट्रक्शंस हैं जेसीओ और जवान के लिए डिस्चार्ज ड्रिल के ऊपर। क्वार्टर एंडिंग मार्च 2022 तक जो डिपो में जाना सस्पेंडेड था डिस्चार्ज ड्रिल के लिए, पेंशन के लिए, अब उसको रिज्यूम कर दिया गया है। और अप्रैल 2022 से अब जवान जेसीओ अपने अपने रेजिमेंटल सेंटर यानी डिपो बटालियन में रिटायरमेंट जाने से तीन हफ्ते पहले यानी लास्ट मंथ वहाँ रहेंगे, ताकि वो अपना फिजिकली जितना भी उनका क्लेम्स है, जो भी उनके आउटस्टैंडिंग ड्यू हैं, उनको क्लियर करा सके, उनका प्रॉपर डॉक्यूमेंटेशन हो सके। तो ये अब उनके लिए खुल गया है। अब वो सभी अपने डॉक्यूमेंटेशन के लिए, पेंशन क्लेम के लिए अपने अपने डिपो बटालियन में जाएंगे। और दोस्तों ऐसी ही उम्मीद करते हैं कि यही इसी तरीके का जो प्रीमेचर रिटायरमेंट जाने वाले हैं उनके रिगार्डिंग भी इंस्ट्रक्शंस आए, कोई एडवाइजरी आए, और जो बच्चे अपना फिजिकल मेडिकल करा के एग्जाम देने के लिए बैठे हैं, रिटन एंट्रेंस एग्जाम भर्ती होने वाले, उनके लिए भी जल्दी से जल्दी कोई एडवाइजरी या इंस्ट्रक्शंस आए, क्योंकि अब कोविड का इफेक्ट ऑलमोस्ट ख़त्म हो चुका है। तो दोस्तों ये थी जानकारी आज की इस वीडियो में। फिर मिलेंगे किसी नई जानकारी के साथ अगली वीडियो में। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, जय भारत।